Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. Classical conditioning और फोबियाज डिस्कस करेंगे। जॉन बी वॉटसन ने एक बार एक एक्सपेरिमेंट किया था छोटे बच्चे के ऊपर जिसका नाम था लिटिल एल्बर्ट, जिसके बारे में मैं पहले भी बहुत बार बात कर चुकी हूँ। तो इसके ऊपर जो बच्चा था इसको कोई फोबिया नहीं था। तो इसमें वॉटसन ने क्या किया था कि जैसे एक छोटे बच्चे के अंदर पहले फोबिया क्रिएट किया, जो कि आजकल के टाइम पे बहुत ज़्यादा अनएथिकल माना जाएगा, पर उस टाइम पे ये चीज़ें इतनी अनएथिकल नहीं मानी जाती थी। इन्होंने उस छोटे बच्चे के अंदर पहले रैट्स को लेके एक फोबिया क्रिएट किया कि वो उससे डरना शुरू हो जाए, और क्लासिकल कंडीशनिंग का यूज़ करके किया। तो इसमें यहाँ पे ये चीज़ दिखाना चाह रहे हैं कि कैसे क्लासिकल कंडीशनिंग से फोबियाज क्रिएट भी किए जा सकते हैं और ट्रीट भी किए जा सकते हैं। तो इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था, इनकी असिस्टेंट थी रोजली रेनर 1920 में, और उन दोनों ने अपना जो कंडीशनिंग और फोबिया का कनेक्शन है वो लिटिल एल्बर्ट के थ्रू दिखाया था, जो कि एक छोटा बच्चा था। And and 11th month old, कितने साल का था ये? 11 महीने का बच्चा था एल्बर्ट, बहुत ही छोटा था एक तरीके से। तो पहले क्या था कि इसको जब इन्होंने रैट दिखाया, इनके लैब में एक रैट था, चूहा था, तो वो एल्बर्ट को कोई प्रॉब्लम नहीं थी उससे, रैट से, उससे वो डरता नहीं था, क्योंकि बच्चे तो टेडी बियर्स की तरह, टेडी बियर जैसी कोई भी चीज़ देखते हैं तो खुश होते हैं। तो इनिशियली उसका एल्बर्ट का रिएक्शन बहुत पॉजिटिव था रैट को लेके, वो उसको देख के हंसता था, उसके साथ खेलने की कोशिश करता था। लेकिन उन्होंने उसके अंदर कैसे फोबिया क्रिएट किया है कि जब भी वो रैट उसके सामने आता था, ये ज़ोर से आवाज़ निकालते थे, आयरन बार को ज़ोर से मार के एक लाउड नॉइज़ निकालते थे उसके कान के पास, बच्चे के कान के पास। अब छोटे बच्चे जो होते हैं ना, उनका एक ये रिफ्लेक्स होता है कि वो आवाज़ से डरते हैं, लाउड नॉइज़ से डरते हैं, ये ऑलरेडी उनके अंदर ये चीज़ होती है। हम लोग भी जैसे बहुत सडनली कोई आवाज़ सुने, एकदम से नॉइज़ सुने, तो हम लोग भी थोड़ी देर के लिए एकदम से स्टार्टल हो जाते हैं ना कि क्या हो गया एकदम से। तो वो बचपन से ही होता है कि आवाज़ से बच्चे डरते हैं। तो जब भी वो रैट उसके सामने आता था, ये लोग ज़ोर से आवाज़ निकालते थे। अब धीरे धीरे क्या हो गया, वो रैट से ना उस आवाज़ को कनेक्ट कर दिया बच्चे ने। मतलब वो सोचता था कि रैट आएगा मतलब कि बहुत ज़ोर से आवाज़ आएगी, तो वो उससे डरना शुरू हो गया। इस केस में क्या था, जो रैट था वो कंडीशन अन कंडीशन स्टिमुलस था, और जो लाउड नॉइज़ थी वो अनकंडीशन स्टिमुलस था। क्यों? क्योंकि नॉइज़ से तो बच्चा ऑलरेडी डरता था, तो वो तो अनकंडीशन था, वो या वो उसको कंडीशनिंग नहीं करी हुई थी। नॉइज़ से ऑलरेडी जो चीज़, जिस चीज़ से हम ऑलरेडी रिस्पॉन्स करते हैं वो अनकंडीशनड होता है। लेकिन रैट के साथ नॉइज़ आती थी तो रैट से बच्चा डरने लग गया। That means rat condition stimulus था। समझ गए? जिस चीज़ को आप देख के नेचुरली रिस्पॉन्ड करते हो वो अनकंडीशन स्टिमुलस होता है। लेकिन अगर आप कोई ऐसी चीज़ को देख के रिस्पॉन्ड कर रहे हो जिसको देख के आप पहले नहीं करते थे, तो वो कंडीशनड है, मतलब वो आपको कंडीशनिंग करी गई है। तो नॉइज़ तो अनकंडीशन स्टिमुलस था, नॉइज़ से तो बच्चे ऑलरेडी रोते ही हैं, लेकिन जब वो नॉइज़ रैट के साथ साथ आने लग गई तो क्या हुआ, उसको रैट को देख के भी वो एल्बर्ट रोने लग जाता था, डरने लग जाता था बहुत ज़ोर से।
मतलब उसके अंदर एक फोबिया हो गया था रैट को देख के कि बहुत ज़ोर से आवाज़ आएगी वो डर जाएगा, तो वो कंडीशन स्टिमुलस था रैट। तो यहाँ पे इन्होंने ये चीज़ दिखाई कि किस तरीके से हम क्लासिकल कंडीशनिंग का यूज़ करके किसी के अंदर फोबिया क्रिएट कर सकते हैं। अब बाद में इसको ठीक भी करना था क्योंकि अब ऐसे किसी बच्चे के अंदर आप फोबिया क्रिएट करके उसको छोड़ नहीं सकते ना, एक तरीके से आपने तो डिसऑर्डर उसके अंदर डाल दिया जो नहीं होना चाहिए था। फिर fortunately the knowledge of phobias like Albert's occur has led to the development of several effective procedures. अब ये था कि चलो ये जो भी था एक्सपेरिमेंट थोड़ा सा इन अनएथिकल था, इस तरीके से नहीं करना चाहिए था, लेकिन इसकी वजह से काफ़ी सारे ऐसी ट्रीटमेंट आगे जाके डेवलप हो पाई इस एक्सपेरिमेंट के बेस पे। जिस वो ट्रीटमेंट थी, जैसे ये फ्लडिंग यहाँ पे लिखा हुआ है, एक ये होती है, एक सिस्टम सिस्टमेटिक डिसेंसिटाइजेशन होती है। इस तरह की ट्रीटमेंट्स आगे जाके बना पाए जिसके जिससे हम लोगों की हेल्प कर पाते हैं उनके फोबियाज को कंट्रोल करने के लिए। और वो इसी वजह से हुआ था क्योंकि इस एक्सपेरिमेंट में उन्होंने ट्राई किया था। बहुत मतलब पॉजिटिव चीज़ें भी हुई हैं, लेकिन एक तरीके से हम देखा जाए तो एक छोटे बच्चे के साथ ऐसे करना आजकल के टाइम पे ये अलाउड भी नहीं है। तो फिर क्या हुआ, एक प्रोसीजर बाद में एक डेवलप हुआ जिसको बोलते हैं फ्लडिंग। फ्लडिंग में क्या होता है कि एक पर्सन को जिस चीज़ से फियर होता है ना, उसको उसी से कन्फ्रंट कराया जाता है, उसी के सामने लेके जाया जाता है और उसको वहाँ पे थोड़ी देर के लिए आ, उसको वहीं खड़े रहने के लिए बोला जाता है। जैसे किसी को अगर हाइट का डर है, हाइट से डर लगता है, तो उसको एक एक हाई ब्रिज पे लेके जाएंगे जो जिसकी थोड़ी हाइट ज़्यादा होगी, और वहाँ पे उसको थोड़ी देर के लिए बोला जाएगा वहीं रहो और उसको रहना पड़ेगा, पर लेकिन केयरफुल सुपरविजन के अंडर, मतलब अकेले नहीं छोड़ दिया जाएगा। आप अकेले किसी को नहीं छोड़ सकते जिसको फोबिया हो किसी चीज़ से, अदरवाइज़ उसको वहाँ पे वो फेंट हो सकता है, वो कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन उसको वहाँ पे भेजा गया और बार बार उस चीज़ से एक्सपोज कराना है, बार बार। अब जब वो बार बार उस चीज़ उस जगह पे जाएगा और वो देखेगा कि इवेंचुअली उसके साथ कुछ हुआ नहीं नेगेटिव, उसको कुछ भी नहीं हुआ, वो नॉर्मल है, उसका कोई नुकसान नहीं हुआ वहाँ जाकर। मतलब सपोज़ आपको हाइट से डर लग रहा है और आपको एक हाई ब्रिज पे खड़ा कर दिया और आपको बोला कि आप वहीं रहो और आप बोल रहे हो उसको साथ में अपने सब्जेक्ट को कि मैं भी यहीं हूँ, आप भी यहीं हो, दोनों यहीं खड़े होते हैं, कुछ नहीं होगा। ऐसे करते करते बार बार आपने उस चीज़ से एक्सपोज किया उसको, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि उसको समझ में आ जाएगा कि अच्छा कुछ नहीं हो रहा है, नॉर्मल है सब कुछ। इस प्रोसेस को फ्लडिंग बोलते हैं। तो ये चीज़ें हम अपने नॉर्मल डेली लाइफ में भी यूज़ करते हैं। जब हम देखते हैं कि कोई घर में कोई बच्चा है जिसको लाइटर जलाने से डर लगता है गैस का, तो हम उसको जला के दिखाते हैं देखो ऐसे करने से कुछ नहीं होता है। या कोई ऐसा बच्चा है जिसको सीढ़ियाँ चढ़ने से डर लगता है, तो हम उसको चढ़ के दिखाते हैं कि देखो ऐसे सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, कुछ नहीं होता, आप गिरोगे नहीं। तो ये फ्लडिंग वाला हम डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं नॉर्मली। फिर एक और जो इन्होंने ट्रीटमेंट डिस्कवर की थी कि सिस्टमेटिक डिसेंसिटाइजेशन कर सकते हो। उसमें क्या होता है कि जो चीज़ें हम एक्चुअली में नहीं कर सकते, जैसे सपोज़ अगर किसी को ऐसी कोई स्नेक जैसी चीज़ से डर लगता है जो एक्चुअली में आप हर रोज़ उसको एक्सपोज नहीं कर सकते उस चीज़ से, तो आप उसको इमेजिन करने के लिए बोलोगे। आप उसको बोलोगे आप इमेजिन करो कि आपके हाथ में स्नेक है, मतलब धीरे धीरे होता है, ऐसे नहीं जैसे पहले लिस्ट बनाई जाती है कि सबसे कम फोबिया किस चीज़ से है। जैसे दूर जैसे आपने उसको उसको स्नेक से डर लगता है तो आपने उसको बोला कि पहले आप इमेजिन करो कि आप जिस कमरे में हो उसके नेक्स्ट रूम में स्नेक है, तो ये सबसे कम हो गया। फिर थोड़ा और बढ़ाया उसको, आपने उसके डर को और बढ़ाया, आपने बोला फिर नेक्स्ट स्टेप में इमेजिन करो कि आप निकल के उस रूम की तरफ जा रहे हो जिस रूम में स्नेक है। फिर नेक्स्ट स्टेप में आपने उसे बोला कि आपने इमेजिन करना है कि आपने वो डोर खोला है जिस रूम में स्नेक है और आपको नहीं पता वो कहाँ है। ऐसे करते करते फाइनली हायरार्की के टॉप पे जाते हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा डर हो उसको, कि आप ये इमेजिन करो कि वो स्नेक आपके हाथ पे आके चढ़ गया है। तो इस तरीके से, लेकिन ऑब्वियसली अगर आप उसको डायरेक्टली इमेजिन करने के लिए बोल दोगे तो कोई भी ऐसे करके वो नहीं, नॉर्मल नहीं रहेगा, वो बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाएगा। तो इसमें साथ साथ रिलैक्सेशन करने के लिए बोला जाता है। जैसे पहली चीज़ जो इमेजिन करी कि आप जिस रूम में बैठे हो उसके साथ वाले रूम में स्नेक है, ये इमेजिन करा तो जो जिसको डर है स्नेक का वो थोड़ा सा घबराएगा, ऐसा इमेजिन करते टाइम थोड़ा सा उसको लगेगा डर। फिर उसको साथ में रिलैक्स होने की टेक्निक बताओ कि अब आपने रिलैक्स होना है। रिलैक्सेशन की बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं, जैसे मेडिटेशन होता है, बहुत चीज़ें होती हैं, वो उस टाइम पे देखा जाता है कि कौन सी टेक्निक कौन सी सबसे बेटर काम कर रही है उस सब्जेक्ट के ऊपर। फिर उसको रिलैक्सेशन कराया जाता है तो वो इमेजिन करता है और रिलैक्स हो जाता है, तो उसको नॉर्मल लगने लग जाता है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे लिया जाता है कि अब आप इमेजिन करो कि आप निकल के उस रूम की तरफ जा रहे हो, फिर वो थोड़ा सा घबराना शुरू करता है तो फिर उसको रिलैक्स कराया जाता है। तो मतलब यहाँ पे डिसेंसिटाइजेशन में हम क्या कर रहे हैं, एक एक स्टेप उसको बढ़ा रहे हैं, आगे जाते जा रहा है वो अपने फियर की तरफ और साथ साथ उसको रिलैक्स करते जा रहे हैं। तो जब फाइनली वो अपने फियर के हाईएस्ट लेवल पे पहुंचेगा तो वो अपना रिलैक्सेशन टेक्निक यूज़ करेगा और अपने आप को रिलैक्स करेगा ताकि उसकी एंग्जाइटी ख़त्म हो जाए। तो डिसेंसिटाइजेशन में ऐसे एंग्जाइटी और रिलैक्सेशन दोनों को एक साथ लेकर वो करा जाता है, कंडीशनिंग करी जाती है कि जैसे एंग्जाइटी होगी आप रिलैक्सेशन प्रोसेस शुरू करोगे, जैसे आपको एंग्जाइटी होगी आप रिलैक्सेशन शुरू करोगे। जैसे आपने देखा ना कई लोग स्टेज पे जाने से पहले बहुत घबराते हैं, उनको स्पीच देनी होती है तो वो उससे पहले ज़ोर ज़ोर से सांस लेते हैं या थोड़ी देर आंखें बंद करके मेडिटेशन करते हैं। तो वो वही तरीका है डिसेंसिटाइजेशन का कि आप पहले एंग्जाइटी हो रही है आपको और साथ में आपने रिलैक्सेशन प्रोसीजर शुरू कर दिया है। तो इस तरह के प्रोसीजर स्टार्ट किए थे लोगों के फोबिया को दूर करने के लिए। तो ये टेक्निक जो है ये इस वजह से स्टार्ट हुई थी क्योंकि इन्होंने फोबिया को क्लासिकल कंडीशनिंग से कनेक्ट करके दिखाया था जब लिटिल एल्बर्ट के ऊपर ये एक्सपेरिमेंट किया गया था। उसके बाद यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जो क्लासिकल कंडीशनिंग है ना वो इम्यून सिस्टम को भी इफेक्ट करता है। इम्यून सिस्टम को आप अपने बढ़ा सकते हो, कम कर सकते हो क्लासिकल कंडीशनिंग से। इसके लिए भी बहुत अच्छा एक्सपेरिमेंट किया गया था इम्यून सिस्टम का भी शो करने के लिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि research evidence suggest that it may be possible to affect aspects of the immune system through classical conditioning. इसके ऊपर जो एक्सपेरिमेंट किया था वो एल्वरेज बॉडा और उनके कोलीग्स ने किया था, और अगेन इसमें भी रैट्स का ही यूज़ किया गया है। बेसिकली क्लासिकल कंडीशनिंग और ऑपरेंट कंडीशनिंग जो है वो एनिमल्स के ऊपर ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स हो रखे हैं, तो यही इसकी एक सबसे बड़ी डिसएडवांटेज भी कई बार हो जाती है कि ये चीज़ें इन्होंने एनिमल्स के ऊपर प्रूफ करी हुई है, ह्यूमंस के ऊपर थोड़ा सा कम है एक्सपेरिमेंट। जैसे एक लिटिल एल्बर्ट का है, इस टाइप से ह्यूमन के ऊपर बहुत कम है। तो यहाँ पे इन्होंने रैट्स को दो ग्रुप में डिवाइड किया और दोनों ग्रुप के जो रैट थे उनको एक एक ग्रुप जो था, पहला ग्रुप था, सपोज मैं यहाँ पे ग्रुप बना देती हूँ, ग्रुप वन है और ये ग्रुप टू है। इस ग्रुप को पहले पीने के लिए इन्होंने सैक्रिन वाटर दिया, मीठा पानी जो होता है, चीनी वाला पानी। तो इस ग्रुप को पीने के लिए दिया सैक्रिन वाटर, इस ग्रुप को पीने के लिए दिया नॉर्मल वाटर। उसके बाद इस ग्रुप को इम्यूनिटी बूस्टर सिरप दिया है कि इम्यूनिटी बूस्टर कोई इंजेक्शन दिया है जिसको पीने से उनकी एंटीबॉडीज बढ़ जाएंगी बॉडी में, तो इम्यूनिटी बूस्टर इंजेक्शन दिया। इस ग्रुप को भी इम्यूनिटी बूस्टर इंजेक्शन दिया गया बाद में, इम्यूनिटी बूस्टर, ठीक है। उसके बाद क्या देखा गया कि ऑब्वियसली क्योंकि आपने इम्यूनिटी बूस्टर दिया है तो क्या होगा, इम्यूनिटी बढ़ जाएगी, दोनों दोनों केस में इम्यूनिटी इंक्रीज हो जाएगी उनकी बॉडी में। कैसे पता चला इनकी इम्यूनिटी इंक्रीज हो गई? क्योंकि उनकी बॉडी में जो है एंटीबॉडीज़ का लेवल बढ़ गया। तो पहले तो इन्होंने ऐसा किया, दो ग्रुप ऑफ रैट्स लिए, दोनों, एक को पिलाया मीठा पानी, एक को पिलाया नॉर्मल पानी, दोनों को इम्यूनिटी बूस्टर इंजेक्शन दिया और दोनों की इम्यूनिटी बढ़ गई, ठीक है। इस केस में जो कंडीशन स्टिमुलस है वो मीठा पानी है, ये कंडीशन स्टिमुलस है और ये अनकंडीशन स्टिमुलस है। अब अनकंडीशन स्टिमुलस का अनकंडीशन रिस्पॉन्स क्या होगा कि इम्यूनिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि ऑब्वियसली ऑब्वियसली बात है कि आपने उसको इम्यूनिटी बूस्टर इंजेक्शन दिया तो इम्यूनिटी बढ़ेगी बढ़ेगी। तो ये अनकंडीशन स्टिमुलस हो गया और ये इम्यूनिटी जो बढ़ गई है वो अनकंडीशन रिस्पॉन्स हो गया, ठीक है। अब बेसिकली इन्होंने ये देखना था कि किस तरीके से हम ये रिस्पॉन्स सिर्फ मीठे पानी से ला सकते हैं, ठीक है। अब कुछ महीने बाद, जैसे एक महीने बाद जब इसका असर ख़त्म हुआ इम्यूनिटी बूस्टर का, जो इंजेक्शन था उसका असर ख़त्म होने में एक महीना लग गया। एक महीने बाद इन्होंने क्या किया, फिर से ग्रुप वन के जो लोग थे उनको लिया और उनको दो में डिवाइड कर दिया। अब यही जो ग्रुप वन है ना, इसी के रैट्स को दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया है।
मैं दोबारा बना देती हूँ। जो ग्रुप वन था जिनको मीठा पानी दिया गया था स्टार्टिंग में और फिर इम्यूनिटी बूस्टर दिया था, उनसे उनके एंटीबॉडी लेवल बढ़ गए थे। उसके बाद एक महीने बाद जब वो इंजेक्शन का असर ख़त्म हुआ, ग्रुप वन के रैट्स को दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया। अब इसमें से फिफ्टी परसेंट रैट्स जो थे उनको तो दोबारा मीठा पानी दिया और जो बाकी फिफ्टी परसेंट थे उनको सिर्फ पानी दिया। अब क्या हुआ, इससे बाद में ये देखा गया कि मीठा पानी देने के बाद ही उनकी इम्यूनिटी इंक्रीज हो गई और यहाँ पे कोई असर नहीं दिखा। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उनको जब मीठा पानी दिया था उसके बाद उनकी इम्यूनिटी बढ़ गई थी। इससे उनको क्या सिग्नल मिला कि जब मीठा पानी देते हैं तो इम्यूनिटी बढ़ती है उसकी बॉडी को। तो उसकी बॉडी ने मीठा पानी पीने के बाद ही रैट्स की बॉडी में एंटीबॉडी सेल्स इंक्रीज होने शुरू हो गए। तो यहाँ पे जो उनका कंडीशन स्टिमुलस था, इसकी वजह से क्या हुआ, कंडीशन रिस्पॉन्स आ गया सडनली, क्योंकि अब इंजेक्शन नहीं दिया, अब यहाँ पे इंजेक्शन नहीं दिया हुआ है, सिर्फ सैक्रिन वाटर दिया और उसके बाद देखा कि इम्यूनिटी अपने आप ही बढ़ गई है। तो इस तरीके से ये देखा गया कि क्लासिकल कंडीशनिंग से इम्यूनिटी भी बढ़ सकती है। तो it may be possible to affect the aspects of immune system through classical conditioning. And इन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया उसमें क्या था, first divided the rats into two groups और कंडीशनिंग डे वाले दिन एक ग्रुप को इन्होंने allow to drink a distinct beverage saccharin flavoured water. तो एक ग्रुप को सैक्रिन फ्लेवर्ड वाटर दिया बिफोर रिसीविंग एन इंजेक्शन, उसके बाद उनको इंजेक्शन दिया। सेकेंड ग्रुप ऑफ रैट्स को सिर्फ पानी दिया और उनको सेम इंजेक्शन दिया। और जब देखा गया कि दोनों के इम्यून रिस्पॉन्स जो हैं वो एनहेंस हो गए हैं, क्यों? क्योंकि उन, उनके अंदर की एंटीबॉडीज़ का लेवल बढ़ गया। अब उसके बाद एक महीने के बाद, more than one month later, दोबारा से जब देखा गया, half of the rats that had been expose to saccharin flavoured water during conditioning were again expose to saccharin flavoured water. तो जो पहले जिनको ग्रुप वन को सैक्रिन फ्लेवर्ड वाटर दिया था उनको दोबारा से आधे आधे उसमें डिवाइड कर दिया और आधे रैट्स को फिर से सैक्रिन फ्लेवर्ड वाटर दिया, while the other half received only water, और बाकियों को सिर्फ पानी दिया। और जो दूसरा ग्रुप था जिनको शुरू उस टाइम भी पानी दिया था, इस टाइम भी उनको सिर्फ पानी ही दिया था, तो उसमें भी उनको कोई रिस्पॉन्स नज़र नहीं आया। ठीक है। अब while the other half receive water, the group that had received only water during conditioning also received water during test trial. तो ये टेस्ट ट्रायल के टाइम पे एक तो ये वाला ग्रुप हो गया आधे रैट्स का जिनको पानी दिया, और एक ये वाला ग्रुप जिनको पहले भी पानी दिया था, और बाकी ये फिफ्टी परसेंट इसमें से थे जिनको दोबारा से उन्होंने चीनी का पानी दिया, सैक्रिन वाटर। अब इसमें क्या देखा गया कि re exposure to saccharin flavoured water resulted in significant elevation of antibodies in these rats. तो सिर्फ सैक्रिन वाटर देने से ही इनके बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज इंक्रीज हो गए, मतलब उनकी इम्यूनिटी बूस्ट हो गई।
And there was no enhanced immune response in other group, और बाकी में कोई भी रिस्पॉन्स नहीं था। तो यहाँ पे किस तरीके से कंडीशनिंग हो गई कि पहले मीठा पानी देने के बाद इंजेक्शन दिया था तो उनकी इम्यूनिटी बढ़ गई थी, तो नेक्स्ट टाइम जब दोबारा मीठा पानी दिया तो उसी को उन्होंने एक कंडीशन स्टिमुलस समझ के बॉडी के अंदर रिएक्शन होने लग गया, जिससे उनकी इम्यूनिटी बढ़ गई। तो यहाँ पे ये चीज़ प्रूव करी गई कि कैसे हम कंडीशनिंग के अंदर इम्यून सिस्टम भी इंक्रीज कर सकते हैं। इसके आगे भी और एक्सपेरिमेंट्स हैं कंडीशनिंग को लेके जो ड्रग्स से रिलेटेड हैं, ड्रग ओवरडोज वगैरह से, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं। Thanks for watching.